वेल दोस्तों, सबसे पहले आपको इस पेज पे आना है, इस वेबसाइट पे आना है। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। प्लीज़ आप लिंक डिस्क्रिप्शन में जो दी हुई है वही यूज़ करें, क्योंकि हो सकता है आपको आगे कुछ इससे बेनिफिट मिले। तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो फटाफट से उस लिंक पे क्लिक करें, आपको इस पेज पे वो लेके आएगा। और उसके बाद में आपको क्या करना है, उसके बाद में आपको यहाँ पे ज्वाइन वाले बटन पे क्लिक करना है, जिससे यहाँ पे आपको जो ऑप्शन दिखेगा क्रिएटर्स या फिर ब्रांड प्लस एजेंसीज। हमारा ऑप्शन जो है वो क्रिएटर्स वाला है, तो हमें क्रिएटर्स पे क्लिक करना है। दोस्तों मैं यहाँ पे आपको इस वेबसाइट के बारे में बता दूं कि इस वेबसाइट का नाम फेमबिट है। शायद आप लोगों ने सुना हो, शायद आप लोगों ने नहीं भी सुना हो। तो दोस्तों ये जो वेबसाइट है वो स्पॉन्सरशिप्स प्रोवाइड करवाती है, यानी कि यहाँ पे जो है काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनीज आती हैं और उनकी जो स्पॉन्सरशिप्स, प्रोडक्ट के जो स्पॉन्सरशिप्स होती है, डील होती है, वो यहाँ पे डालती है, तो वो क्रिएटर्स को मिल सकती है एक्चुअली। तो आप लोग भी जो है यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पे ज्वाइन के अंदर जाके क्रिएटर्स पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको दो चार ऑप्शन मिलते हैं, एक तो YouTube वाला, एक Twitter, एक टम्बलर और एक Facebook. अब यहाँ पे कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस है, मैं आपको बता दूं। वेल दोस्तों, यहाँ पे आपके 5000 फॉलोअर्स होने जरूरी है, यानी कि अगर आपके आपका पास YouTube चैनल है, अगर आप उससे ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपके चैनल पे 5000 सब्सक्राइबर्स होने कंपलसरी है, तभी आप ज्वाइन कर सकते हो। सेम कंडीशन लागू होती है Twitter, Facebook और टम्बलर के साथ, यानी कि Twitter अकाउंट पर भी 5000 फॉलोअर्स मिनिमम होने चाहिए और किसी Facebook पेज पे भी आपके 5000 लाइक्स होने चाहिए, या फिर टम्बलर पे भी जो है 5000 फॉलोअर्स होने चाहिए। तो आई आई होप कि आप शायद आपके पास इन तीनों के ऑप्शंस तो नहीं होंगे, बट Facebook वाला पेज तो आई थिंक मोस्ट ऑफ सबके पास होता है जिस पर 5000 लाइक्स होते हैं, तो शायद आप लोगों में से किसी के पास हो तो बेटर है कि आप Facebook से जो है ज्वाइन कर लें। तो यहाँ पे आप किसी से भी ज्वाइन कर सकते हैं, बशर्ते है कि आपके 5000 फॉलोअर्स होने कंपलसरी है। ओके, सो यहाँ पे मान लीजिए कि आपने किसी पे किसी पे भी जो है क्लिक किया है, किसी के थ्रू जो है आपने ज्वाइन किया है, तो अगर आप Facebook पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको जो है आगे कुछ परमिशंस अलाउ करनी होती है और उसके बाद में जो है आप रजिस्ट्रेशन पेज पे चले जाते हैं, जहाँ पे आपको ईमेल आईडी वगैरह, आपका नाम वगैरह फिलअप करना होता है। उसके बाद में आपको सबमिट करना होता है। सबमिट करने के बाद में आपके मेल पे एक वेरिफिकेशन मेल आता है, उस पर क्लिक करके आप अपने ईमेल को वेरीफाई कर सकते हैं। जस्ट उसके बाद मैंने ये ऑलरेडी कर लिया है, तो मैं यहाँ पे लॉगिन बटन पे क्लिक करता हूँ। लॉगिन पे यहाँ पे क्लिक करने के बाद मुझे यहाँ पे ईमेल आईडी डालना है। वेल गाइस, लॉगिन करने के बाद में यहाँ पे आपको इस पेज पे लेके आता है जो कि होगा स्पॉन्सरशिप वाला पेज, और यहाँ पे आपको ढेर सारी स्पॉन्सरशिप्स मिल जाती है जो कि डेली यहाँ पे अपडेट होती है, नई नई स्पॉन्सरशिप्स आपको मिलती है। बेसिकली यहाँ से आप फिल्टर कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप अगर सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आप ऑल कैटेगरी भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे फिल्टर ऑल के बता रहा है, यानी कि मुझे अभी मैं जो अभी सेलेक्ट किया हुआ है, मैंने Facebook वाला सेलेक्ट किया हुआ है, यानी कि Facebook वाली जो स्पॉन्सरशिप्स है वही मुझे शो हो रही है। अगर आप चाहते हैं Twitter वाले तो आप यहाँ से आप Twitter सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप ऑल सेलेक्ट कर सकते हैं, यानी कि सारी स्पॉन्सरशिप्स देखने के लिए। अगर यहाँ पे आप कैटेगरी वाइज अगर फिल्टर करना चाहते हैं तो जैसे कि ब्यूटी एंड फैशन वगैरह कैटेगरी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मेरी कैटेगरी टेक है तो मैं टेक पे तो यहाँ पे मुझे सारी टेक वाली स्पॉन्सरशिप्स जो है वो आ, मिल जाएगी। ओके, अब बात करते हैं कि हम यहाँ पे स्पॉन्सरशिप के लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं, यानी कि स्पॉन्सरशिप हमें कैसे मिलेगी। तो बेसिकली यहाँ पे एज एन एग्जांपल मैं कोई भी एक सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे कि ये वाली फर्स्ट वाली। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि शॉर्ट रिव्यू वीडियो और Instagram image needed for Bluetooth, ठीक है। तो मैं यहाँ पे डिटेल्स पे क्लिक करता हूँ। डिटेल्स पे क्लिक करने के बाद में इसकी डिटेल्स पूरी आ जाएगी कि एक्चुअली ये क्या चाहता है, इसकी रिक्वायरमेंट क्या है। तो यहाँ पे इस डिटेल को आप पढ़ सकते हैं, पढ़ने के बाद ही आप अप्लाई करें। मेरा, मैं ये रिकमेंड करूंगा कि आप पहले इसकी जो डिटेल्स है, रिक्वायरमेंट है वो पढ़ लें, उसी के बाद अप्लाई करें, क्योंकि इसमें लिखा होगा कि ये किस कंट्री के लिए है, मतलब इसमें इनकी कंडीशंस होती है कि इनको क्या क्या चाहिए। तो बेटर है कि अगर आप पढ़ लेंगे एक बार तो आप अच्छे से जो है प्रपोजल डाल पाएंगे। उसके बाद में यहाँ पे सेंड प्रपोजल का बटन है, तो यहाँ पे सेंड प्रपोजल के बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पे आपको जो है अपनी फीस डालनी है कि आप क्या फीस चाहते हैं इससे स्पॉन्सरशिप के लिए। जैसे कि मैं फिफ्टी डॉलर डालता हूँ, मिनिमम यहाँ पे आपको फिफ्टी डॉलर डालनी ही है, क्योंकि मिनिमम फिफ्टी डॉलर ही रहती है। आई डोंट नो शायद आपके पास कितनी शो हो यहाँ पे। उसके बाद में यहाँ पे आपको डेट सेलेक्ट करने की आप कब डिलीवर करोगे आपका जो वीडियो होगा या फिर आपका जो भी पोस्ट होगा। तो मैं जैसे डेट सेलेक्ट करता हूँ अट्ठारह, और ये लेटर है तो मैं यहाँ पे थोड़ी जल्दी वाली सेलेक्ट करता हूँ, जैसे कि ट्वेंटी फोर, ठीक है। अब यहाँ पे आपको अपना प्रपोजल डालना है, यानी कि आपको जो है जो कंपनी वाला है जिसका जो ये प्रोडक्ट है उसको प्रपोजल आप सेंड करोगे तो वो प्रपोजल को पढ़ेगा और देखेगा कि क्या आप जो है एलिजिबल हो इस स्पॉन्सरशिप के लिए। तो उसके बाद में वो आपको रिप्लाई करेगा या फिर आपकी जो प्रपोजल होगा वो एक्सेप्ट कर लेगा। तो यही आपको प्रपोजल लिखना है। अब प्रपोजल कैसे लिखना है तो मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप अपने मन से लिखिए, यानी कि आप पूरा एकदम एक्यूरेट लिखिए। यानी कि पहले तो आप बताइए कि एक्चुअली आपका चैनल किसके बारे में है या फिर आपका पेज जो है Facebook पेज वो किसके बारे में है, वहां पे किस तरह की ऑडियंस है और इस कंपनी को यानी कि इस ब्लूटूथ प्रोडक्ट को जो है कैसे बिजनेस मिलेगा। तो वो सारा सब डिटेल में अगर समझाएंगे तो सामने वाली कंपनी वाला जो होगा वो समझ जाएगा और शायद हो सकता है आपको स्पॉन्सरशिप वो एट अ टाइम दे दे, ठीक है। उसके बाद में आपको सेंड प्रपोजल पे बटन पे क्लिक कर देना है, तो प्रपोजल सेंड हो जाएगा। अब मैं बताता हूं आपको कि अगर आपको कोई इनवाइट आता है, यानी कि कोई कंपनी वाला आपको इनवाइट करता है किसी पर्टिकुलर स्पॉन्सरशिप के लिए, तो वो कहाँ शो होगा? तो ये वो यहाँ पे शो होगा इनवाइट्स के अंदर। तो इनवाइट्स पे अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको जो आए हुए स्पॉन्सरशिप डील्स होगी वो यहाँ पे आपको शो होगी। अब यहाँ पे मैं इस वेबसाइट का एक और फीचर बताता हूँ जो कि है कोलैबोरेशन, यानी कि अगर आप किसी के साथ कोलैबोरेशन करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप कोलैब्स पे क्लिक करें। जब आप कोलैब्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बेसिकली क्या होगा एक्चुअली कि आपको जो भी अगर आप अगर कोलैबोरेशन के लिए इन, आ, खुद को इनेबल कर लेंगे यानी कि अवेलेबल कर लेंगे तो आपको जो है रिक्वेस्ट आएगी अगर आप पॉपुलर हैं काफ़ी, और यहाँ पे आपको काफ़ी सारे अवेलेबल चैनल्स बताएंगे या फिर Facebook पेज या फिर Twitter अकाउंट बताएंगे जो कि चाहते हैं कोलैबोरेशन करना, और आप जो है इन्हें रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं रिक्वेस्ट बटन पर क्लिक करके, ठीक है। तो ये एक अच्छा ऑप्शन है अगर आप किसी से कोलैबोरेशन करना चाहते हैं आप खुद की कंट्री वाले के साथ। बट यहाँ पे मुझे ये बात समझ में नहीं आई कि इंडिया वाले मुझे, मुझे सर्च लिस्ट के अंदर काफ़ी कम दिखते हैं, बट अगर आप चाहें तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपको कोई रिक्वेस्ट आती है तो यहाँ पर रिक्वेस्ट के अंदर जो है शो होगा कोलैबोरेशन की सारी रिक्वेस्ट। तो मुझे यहाँ पे इतनी सारी रिक्वेस्ट जो है आई हुई है। अब यहाँ पे वर्क रूम्स करके एक ऑप्शन और है, यहाँ पे हम चेकआउट कर लेते हैं। यहाँ पे कोई भी एक्टिव वर्क नहीं है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आप मैनेज में जाते हैं तो मैनेज के अंदर आप यहाँ पे अगर नो कर देते हैं are you available for collabs, तो आप जो है कोलैबोरेशन की लिस्ट के अंदर शो नहीं होंगे। अब मैंने यहाँ पे यस किया हुआ है, यानी कि मैं कोलैबोरेशन की लिस्ट में अभी शो हो रहा हूँ और मुझे जो है अभी लोग कोलैबोरेशन की लिस्ट के अंदर चेकआउट कर सकते हैं और मुझे रिक्वेस्ट सेंड कर सकते हैं। अगर मैं नो कर देता हूँ तो रिक्वेस्ट मुझे कोई सेंड नहीं कर पाएगा। अगर अब यहाँ पे जाते हैं हम मैसेजेस के अंदर, ये जो ऑप्शन है थर्ड लास्ट वाला मैसेजेस, तो यहाँ पे अगर आपको कोई मैसेज आता है, यानी कि आ, किसी कंपनी के थ्रू, किसी स्पॉन्सरशिप कंपनी के थ्रू अगर मैसेज आता है तो यहाँ पे आपको जो है शो होगा। यहाँ पे प्रपोजल वगैरह, प्रोडक्शन वगैरह, पेंडिंग अप्रूवल वगैरह सब जो है यहाँ पे आपको शो होंगे, ठीक है गाइस। अगर यहाँ पे आप जो है रिवॉर्ड्स के अंदर जाते हैं तो रिवॉर्ड्स के अंदर एक अच्छा ऑप्शन है कि अगर आपके रेफरल लिंक से, यानी कि जो आपका ये रेफरल लिंक होगा उससे कोई बंदा अगर ज्वाइन करता है फेमबिट को तो आपको पॉइंट्स मिलेंगे, यानी कि हर एक ज्वाइन पे आपको 200 पॉइंट्स मिलेंगे। यानी कि अगर आप ऐसे कोई मुझे ज्वाइन करता है मेरे रेफरल लिंक से तो मुझे हर एक पर्सन पे 200 पॉइंट्स मिलेंगे और उन पॉइंट्स को आप रिडीम कर सकते हैं प्रोडक्ट्स परचेस करने में। तो यहाँ पे आपको लिस्ट मिल जाएगी, यहाँ पे काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे जो कि आप परचेस कर सकते हैं, आप खरीद सकते हैं आपके पॉइंट से, जिसकी ढाई हज़ार पॉइंट्स के अंदर मैं एक गिफ्ट कार्ड ले सकता हूँ। यहाँ पे मैं ले सकता हूँ 5000 पॉइंट्स के अंदर मैं ये ब्लू स्नोबॉल आइस वाला जो माइक है वो मैं ले सकता हूँ अगर मेरे 5000 पॉइंट्स हो जाते हैं तो। यहाँ पे मैं गोरिल्ला ट्राइपॉड ले सकता हूँ। तो काफ़ी सारे आपको ये प्रोडक्ट्स मिलते हैं जो कि आप परचेस कर सकते हैं आपके पॉइंट्स को रिडीम करने के साथ। तो मुझे ये काफ़ी ओवरऑल काफ़ी अच्छा जो है प्लेटफॉर्म लगा है फेमबिट, जो कि हेल्प करता है क्रिएटर्स को एक अच्छी सी रेवेन्यू जनरेट करने में, एक अच्छी सी अर्निंग करने में। तो अगर आप थोड़ा सा दिमाग से काम करेंगे तो आप जो है अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं, बशर्ते है कि आपके Facebook पेज या फिर Twitter अकाउंट या फिर YouTube अकाउंट पे जो है कुछ एक्टिव सब्सक्राइबर्स हो चुकी आपके वीडियोस को डेली वॉच करें और आपके वीडियोस में इंटरेस्ट लें। तो दोस्तों बात करते हैं डैशबोर्ड की, तो यहाँ पर डैशबोर्ड पे आपको सब कुछ शो करेगा, यानी कि आपने कितने स्पॉन्सरशिप ली है, कितनी कंप्लीट की है और कितनी जो है आपकी अर्निंग हुई है। अब यहाँ बात करते हैं कि आपको पेमेंट कहाँ से मिलेगा। तो यहाँ पे आपको राइट साइड के अंदर जो ऑप्शन दिख रहा है आपका लोगो, वहां पे जाना है। वहां पे जाने के बाद में आपको सेटिंग्स में जाना है।
सेटिंग्स में जाने के बाद में यहाँ पर आपकी जो है डिटेल्स डालनी है। अब यहाँ पे आपका जनरल डिटेल्स है, एड्रेस है, पेमेंट इन्फो है, प्रोफाइल है, नोटिफिकेशन है, बाकी में जो है पासवर्ड्स और पॉइंट्स एंड रेफरल्स है और हिस्ट्री है। ठीक है, तो जैसे कि मैं यहाँ पे जनरल के अंदर जाता हूँ तो यहाँ पे आपको अपना कंपनी नेम यानी कि आपका जो भी नाम है आपके चैनल का या फिर आपके फेसबुक पेज का वो रखना है। फिर आपका खुद का नाम, आपका मोबाइल नंबर और आपका ईमेल एड्रेस यहाँ पे डालना है। उसके बाद में अगर मैं एड्रेस पे जाता हूँ तो यहाँ पे आपको अपना एड्रेस लिखना है। यहाँ पे आप पेमेंट इन्फो के अंदर जाके पेपल के थ्रू जो है आप अपना अमाउंट जो भी आप अर्न करते हैं वो रिडीम कर सकते हैं। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि टेन परसेंट फी जो है वो फेमबिट वाले जो है रखेंगे, आप जो भी जितना भी अर्न करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको पूरा अपना एड्रेस लिखना है। फिर आप जब नेक्स्ट करते हैं तो आपको जो है आपकी पेमेंट मेथड जो है सेलेक्ट करनी है, जो कि पेपल है, और उसके साथ ही वायर ट्रांसफर है, चेक है, और यहाँ पे आप होल्ड भी कर सकते हैं अपनी पेमेंट, या फिर आप चेक के थ्रू भी जो है या फिर लोकल बैंक ट्रांसफर के थ्रू भी जो है आप अपना पेमेंट ले सकते हैं। तो वैसे तो मैंने पेपल ही प्रेफर किया है, यहाँ पे मैंने दूसरा मेथड कोई ट्राई किया नहीं है और मुझे अभी तक स्पॉन्सरशिप स्पॉन्सरशिप मुझे मिली है बट मुझे ऑफलाइन मिली है, तो मैं जो है अभी इस प्लेटफॉर्म पे नया हूँ। तो धीरे धीरे मुझे जैसे ही स्पॉन्सरशिप मिलती है और मैं जैसे ही अगर विड्रॉ करता हूँ मेरा अमाउंट, तो मैं आपको जो है उसका भी वीडियो बना के दे दूंगा गाइज। वेल दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बस इतना ही था। मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आई होप कि आप जो है इस वीडियो को देख के काफी कुछ सीखे होंगे और आप भी जो है अगर अर्निंग करना चाहे तो आप भी जो है अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं इस प्लेटफॉर्म पे। वेल दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि आप जैसे और भी जो लोग हैं जिनको इस वीडियो की जरूरत है उन तक ये वीडियो पहुंचे और उनकी भी जो है थोड़ी बहुत हेल्प हो पाए। गाइस, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियोस आगे भी लाता रहूंगा। गाइस, मैं आपको मिलता हूँ अगले और एक्साइटिंग वीडियो में, तब तक के लिए have a good day, bye bye and stay safe.